दोस्तों, जब से YouTube की Automatic Video Chapter वाली अपडेट आई है तो काफ़ी सारे यूट्यूबर कंफ्यूज हो गए हैं कि अब हमारी कौन सी वीडियो में किस जगह Automatic Chapter लगेगा या फिर YouTube हमारी सारी ही वीडियो में खुद ब खुद Automatic Chapter लगा देगा। तो देखिए भाई, जहाँ तक बात है आपकी वीडियो की, तो YouTube का जो एल्गोरिथम है वो आपकी किसी भी वीडियो को लर्न करके, स्कैन करके Automatic Chapter जनरेट कर सकता है। अब ये तो हमें पता नहीं है कि कौन सी वीडियो में आपके किस जगह आपके चैप्टर लगेंगे या फिर जो भी वीडियो में आपके चैप्टर लगेंगे, तो YouTube की मर्जी, वो जिस जगह भी आपके चैप्टर बना देगा। तो ये तो YouTube की मर्जी है। और हाँ, यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा मेन बात आती है Automatic Chapter के बारे में, वो ये आती है कि जो Automatic Chapter है वो हर एक चैनल की हर एक वीडियो के लिए एलिजिबल है भी या नहीं है। तो इसका जवाब तो आपको इस वीडियो के एंड पर मिलेगा, बट उससे पहले हम ये सीख लेते हैं कि Automatic Chapter को हम ऑन ऑफ कैसे करते हैं। उसके बाद मैं उसका भी जवाब आपको दे दूंगा। Automatic Chapter को ऑन ऑफ करने के लिए आपने अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च करना है वाई टी स्टूडियो। काफ़ी सारे यूट्यूबर इसको जानते होंगे, एप्लीकेशन को भी जानते होंगे और क्रोम ब्राउज़र में वाई टी स्टूडियो कैसे यूज़ करते हैं ये भी जानते हैं। और यहाँ पर एक बात आती है कि अगर आपके पास ये वाई टी स्टूडियो नाम की जो एप्लीकेशन है वो क्रोम ब्राउज़र में ओपन नहीं होती तो आपने करना क्या है, इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी लिंक एड्रेस करने के बाद यहाँ पर न्यू टैब को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है। तो जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो आपके पास जो वाई टी स्टूडियो नाम की एप्लीकेशन है क्रोम ब्राउज़र के अंदर वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो वैसे ही आपने कंटिन्यू स्टूडियो करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेने के बाद जैसे ही ओपन होती है मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने Automatic Chapter को ऑन ऑफ कैसे करना है। तो जैसे ही आपके पास वाई टी स्टूडियो नाम की एप्लीकेशन क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाती है तो आपने करना क्या है, यहाँ पर आपको जूम करके दिखा देता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे नीचे ऑप्शन मिलेगा अगर आप मोबाइल पर यूज़ करते हैं। मैं इसे हाईलाइट भी कर देता हूँ, आपने यहाँ पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पर आपके पास साइड पर ऑप्शन मिलेंगे, यहाँ पर मैं इसे भी हाईलाइट कर देता हूँ, इन ऑप्शन को आप देख भी सकते हैं। अब यहाँ पर थर्ड ऑप्शन आपको मिलेगा अपलोड डिफ़ॉल्ट का, तो सिंपली आपने इस पर क्लिक कर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपने एडवांस सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं Automatic Chapter को, अगर आपने इसे ऑन करना होगा तो इसे यहाँ पर आपने टिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा टिक हुआ खड़ा है। अगर आपने ऑफ करना है तो यहाँ पर आपने टिक को हटा देना। हाँ, ये आप हर एक वीडियो के लिए भी अलग से लगा सकते हैं। जब आप वीडियो को अपलोड करेंगे, अपलोड करते वक्त आपको ये ऑप्शन मिलेगा Automatic Chapter वाला, वहाँ पर अलग अलग भी लगा सकते हैं। किसी भी वीडियो पर आप टिक कर दें तो।
वहाँ पर भी आप Automatic Chapter जनरेट करवा सकते हैं, या फिर आपको वहाँ पर अगर नहीं करवाना तो पूरे चैनल के लिए Automatic Chapter को लगा लेना, तो फिर आपने यहीं से करना है, आपने इसको टिक करके सेव कर देना, तो इसका मतलब Automatic Chapter आपकी वीडियो पर जनरेट हो जाएंगे।
तो इसी तरह ही आप Automatic Chapter को ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आप ऑन करेंगे तो आपकी किसी भी वीडियो को यूट्यूब लर्न करके आपकी किसी भी वीडियो पर Automatic Chapter जनरेट कर सकता है। अगर तो आप ऑफ करेंगे तो फिर तो आपकी किसी भी वीडियो पर नहीं लगने वाले, आप खुद लगाएंगे तो Automatic Chapter वो लग सकते हैं। अदरवाइज अगर आप ऑफ करेंगे तो फिर आपको खुद लगाना पड़ेगा टाइम स्टॉप के जरिए अपनी डिस्क्रिप्शन के अंदर। अब आते हैं अपनी मेन बात की तरफ कि ऑटोमेटिक जो चैप्टर हैं वो हर एक चैनल के लिए एलिजिबल हैं भी या नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा दूं जो कि मैंने यूट्यूब की ऑफिशियल वेबसाइट से लिया है। यूट्यूब ने यह खुद बता दिया है कि Automatic Chapter अगर किसी चैनल पर एक एक्टिव स्ट्राइक हुई तो उस पर Automatic Chapter जनरेट नहीं होगा, किसी भी वीडियो पर नहीं होगा। यहाँ पर बात की गई है एक्टिव स्ट्राइक की, एक्सपायर स्ट्राइक की बात नहीं की गई। एक्सपायर जब हो जाएगी उसके बाद भी आपके जो चैप्टर है ऑटोमेटिक वो शायद लग जाएं। अगर आपके चैनल पर एक्टिव स्ट्राइक हुई तो तब आपकी किसी भी वीडियो पर Automatic Chapter जनरेट नहीं होंगे। और दूसरी बात, अगर आपके चैनल पर स्ट्राइक नहीं भी हुई और आपका जो मवाद है, आपकी वीडियो है वो ऑडियंस के लिए अच्छी नहीं है, नामुनासिब है, तो फिर भी आपकी उस वीडियो पर Automatic Chapter नहीं जनरेट हो सकते। तो इन दो बातों को आपने अपने माइंड में रखना है Automatic Chapter के हवाले से। तो ये Automatic Chapter के बारे में एक बहुत ही अपडेट थी और इसको कैसे ऑन ऑफ करना था तो ये मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं, इसके अलावा हमें Instagram पर फॉलो भी कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपको चैप्टर के बारे में जानना है कि चैप्टर क्या है और कैसे हम बनाते हैं तो उस पर मैंने एक डिटेल से वीडियो बना दिया है जो आपको ऊपर आई बटन में लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पर भी मिल जाएगा, वॉच कर सकते हैं। आपको बहुत ही इंफॉर्मेशन मिल जाएगी चैप्टर के बारे में कि आपने कैसे लगाना है, किस तरह लगाना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक यहीं पर कर दें। चैनल पर नहीं हो तो इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं एंड साथ ही बेल आइकन को दबा सकते हैं ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।